नमस्कार दोस्तों मैं हूं नीरो जोर आप देख रहे हैं Qtricks Data Interpretation के Lesson 7 में मैं आपके लेकर आया हूँ एक Missing Tabular Data Interpretation का Question जो की Mains के Exam में आ चुका है और बहुत ही अच्छा Question है बहुत ही अच्छा Data Interpretation है जिसमें calculation भी है, percentage calculation भी है, ratio proportion भी है और भी काफी कुछ है जिससे अब addition वगरा के calculation को भी बहुत असानी से सीख सकेंगे और इस DI में आपको जो values होंगी वो Missing होगी, Missing DI मैंने पहले भी आपको कराई हुई है तो सीखिए कैसे हम लोग को करते हैं, कैसे अप्रोच हमाजे लखनी है हमें अपनी अप्रोच को करने के लिए तो पहला आपका जो question है, पहले जो आपकी DI है, वो है study the following information carefully and answer the questions given below the given table shows the number of students in four different colleges in four different departments, ठीक है आपसे यह कहा गया है कि चार colleges है, A, B और C, D, ठीक है उसके पाँच department है, CAC, EEE, ECE और ME, ठीक है, चार department है और इधर आपको total दिया हुआ है ठीक है, आपको कुछ data जो आपका है missing है, जैसे A का CAC का data missing है, ECE उसी तरह कुछ-कुछ data given है, कहीं पर addition missing है, कहीं पर कोई particular जो students का number है वो आपका missing है, ठीक है, तो इसी table को देखते हुए मैं questions के answer देने हैं बहुत ध्यान से देखिएगा, कैसे question को मैं कर रहा हूँ, कैसे मैं solution कर रहा हूँ, उस चीज़ को बहुत ध्यान से समझेगा तो चले बढ़ते है question number 1 की दरफ If the ratio of the number of students of CSE from A to C is 21 ratio 32, find the number of ME students from C, ठीक है जैसा कि मैंने आपसे कहा, यह question जो है, यह जो DI है, वो mains exam में आ चुकी है, PO mains में और RB PO mains में आ चुकी है तो उसी पे base है, memory based है, काफी कुछ match करता है memory based में, ठीक है तो देखिए ध्यान से समझेगा, level भी आपको देख के पता चलेगा कि कितने advanced level का यह question है चले, question में आपसे कहा गया है, कि if the ratio of the number of students of CSE, चीक है, CSE from A to C यानि जो CSE है, यह CSE हो गया, इसका जो A के student है और C के student है, इसका जो ratio है, वो 21 ratio कितना है 32 है, कितना है आपका 21 ratio, 32 है, find the number of ME students, find the number of ME students from C आपको क्या करना है, निकालना है, अब देखो, क्या-क्या चीज़े missing है, जो जो हमें question पूछा गया, बैस CSE में ratio दे रखा है 21 ratio, 32 है, अब किसी भी number को ratio में divide करने के लिए, वो number हमें चाहिए होता है, यानि यदि मुझे A और C का addition मिल जाए, यदि मुझे A और C का addition मिले, तो मैं उसको 21 ratio 32 में divide कर सकता हूँ, और उसमें से मेरा A आ जाएगा, उसमें से मेरा C भी आ जाएगा, ठीक, अब ये addition मिलेगा A plus B plus C plus D, ठीक है, is equals to कितना दे रखा है, आपको 2000 दे रखा है, ठीक है, अब इस A और C के तो हमें missing है, B plus D का data दे रखा है, B plus D कितना हो जाएगा, 5 और 3 मैं लिख देता हूँ आपके लिए, A plus C, B plus D, B दे रखा है, आपको 580 और D दे रखा है, 360, is equals to 2000, ठीक है, तो A plus C ये ठीक है, 8 और 6 कितना हो गया, 14, carry 1, 5 और 3, 8 और 1, 9, तो ये कितना हो गया, 940 आ गया, तो इज़े को स्टो कितना हो गया, 2000 हो गया, ठीक है, तो A plus C की जो value आएगी, वो कितनी आएगी, A plus C की जो value आएगी, वो आएगी, 2000 minus 9 of 40, 940 हो जाएगी, अब 2000 में से 940 को मैनस करना भ यानि जो A plus C हमारा आगया, वो कितना आगया, A plus C आगया, 1060, अब इस 1060 को हमें 21 ratio 32 में divide करना है, यानि 1060 को 21 ratio 32 में divide करने के लिए, 21 plus 32, 2 और 1, 3, 3 और 2, 5, चिक, इन दोनों का addition कर दिया, आपको तो आता है कैसे हम लोग divide करते हैं, तो 53 से इसको divide करेंगे, तो ये 2 times जा र 21 कितना हा जाएगा, into 21 करेंगे, तो आपका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा, 420, और into 32 करेंगे, तो ये आ जाएगा, 32 आ जाएगा, 64, यानि 640 आ जाएगा, यानि ये जो value आ गई, वो हमारे कितनी आ गई, 640 आ गई, और ये जो value आ गई, वो आ गई, कितनी, 420 आ गई, अब हमें निकालना क्या है ध्यान दीजी हमें निकालना है ME student from C तो ME student from C अब जो process हमने यहाँ पे apply की थी वही process हम यहाँ पे apply करेंगे कैसे इस value को निकालने के लिए मैं 2000 में से इन तीनों का addition subtract कर दूँ तो यह value मेरे पास आ जाएगी तो मैं क्या करता हूँ ठीक है इन तीनों को add करता हूँ फिर 2000 में से उसको मैं subtract कर लोगा क्यों क्यों कि यह चारो department this plus this plus this for C उनका addition आपको कितना दे रखा है 2000 आपको दे रखा है ठीक है ना तो कितना हो जाएगा देखिए 640, 540 और 440 को add करिए देखिए add करना tough नहीं है असान है कैसे असान है देखिए 6 और 5, 11, 11 और 4, 15 तो 1500 तो आपका क्या हो गया यह हो गया ठीक है फिर 40, 40, 80 और 80 और 40, 120 हो गया तो 1500 प्लस 120 इस 1620 यहनि आपको क्या करना है आपको निकालना है 2000-1620 ठीक है अब देखे यह minus करना यानि subject करना भी tough नहीं है असान है 2000 में से पहले आप 1600 मैनस कर दीजी तो 2000 में से जब आप 1600 मैनस करेंगे तो आजाएगा 400 400 में से और 20 मैनस कर दीजी तो आजाएगा 380 यहनि आपका answer क्या हो गया option number a आपका answer हो गया 380 यहनि यह value आई वो कितनी आई 380 अब यह तो answer आगया अब जो इस question में ध्यान देने वाली चीज़े है वो कितनी important है उस चीज़ को समझीए देखिए हमें क्या निकालना था c निकालना था m e के लिए ठीक है m e के लिए c निकालना था c के लिए m e निकालना था बात एक की है तो इसके लिए हमें इसकी जरुवत थी क्या हमें इस 420 की कोई जरुवत पड़ी है नहीं पड़ी है ना इस 420 की जरुवत ठीक है ना तो यह वाला जो मैंने step किया है यह वाला step मैंने additional किया है अतिर निकालने में problem ना हो, ठीक है, clear हो गया, पहली जिस तो यह हो गई, दूसरी जीज, जब हम subtract कर रहे हैं, add कर रहे हैं, यह जो मैंने calculation किये है, यह सरिफ आपको मैंने दिखाने के लिए किये है, कि कैसे हम करते हैं, लेकिन जब मैंने इस calculation को किया, तो directly मैंने table से add किया, और आप question number, अब हम लोग 2 देखते हैं, total number of EEE students from all the colleges together is 1900, then what is the number of ME student from B, तो क्या बोला के आप से, total number of EEE, triple E का है यह है, student from all the colleges 1900, यहानि इन सभी का जो addition है, वो कितना है, 1900, यहाँ पे आपको दे रखा है, ठीक है, this is only for this particular question, then what is the number of ME students from B, then what is the number of ME students from B, तो B यह हो गया, ME कहा है यह है, यह यह value missing है, तो वही same procedure होगा हमारा, हम पहले क्या करेंगे, इसको निकालने के लिए, क्या चाहिए, इसकी value चाहिए, क्यों चाहिए, क्यों चाहिए, क्योंकि मैं 1700 में से थी, मैं इन तीनों का addition minus कर दूँ, तो मेरा यह वाली value आ जाती है, और इस value को निकालने के लिए, मुझे क्या करना पड़ेगा, इन तीनों को add करके 1900 में से minus करना पड़ेगा, समझ आया, दुबारा सुन लीजिए, इस value को निकालने के लिए, मुझे इस value की जरुवत पड़ेगी, क्यों पड़ेगी, इन तीनों को add करके, मैं 1700 से subtract कर दूँगा तो ये value मेरी आ जाएगी और ये value कैसे निकलेगी इन तीनों को add करके 1900 जोकिन सबका addition है उसमें से minus करूँगा तो मेरी B की EEE value आ जाएगी तो सबसे पहले हम क्या काम करेंगे इन तीनों को add करके 1900 में से क्या करेंगे minus करेंगे तो add करना बहुत असान है कैसे कारामने 5510 या रबन थाउजंट हो गया 1000 और 400 हो गया 1400 ठीक है धिखान रखिए 1400 को तो 1400 ही हो गया 60 और 40 100 हो गया तो 1500 हो गया ठीक है और 40 हो गया तो 1500 अन 40 हो गया यानि जो EEE 4B है वो कितना हो गया 1900 मैनास 1500 and 40 हो गया मैनस करना असान है, पहले 1900 में से आप 1500 मैनस कर दीजी, ठीक है, तो 400 हो गया, 400 में से 40 है, 360 हो गया, तो ये जो value आ गई, वो कितनी आ गई, ये value आ गई, आपकी 300 and 60 आ गई, अब इन तीनों को add करके 1700 में से मैनस कर दीजी, ठीक है, कैसे add करेंगे, similar process हमारा, ठीक है, तो 5 और 3 800 हो गया, ये, 5 और 3 800, ये थाउजंट हो गया, ठीक, अब 8 और 8 60, 160, 160 और 60 इस 220, तो पहले कितना था आपका, पहले आपका 1000 था, अब आपका 220 होगए नी, 1, 2, 2, 0 होगए, आपको क्या करना है आप, आपको 1700 में से माइनस करना है, 1, 2, 2, 0, जीक है, ये आपको क्या करना है, माइनस करना है, इस value को निकालने के लिए, तो कैसे मैनस करेंगे, 1700 मेंसे बिले 1200 मैनस कर देंगे, तो कितना बचेगा, 500, 500 मेंसे 20 मैनस करेंगे, कितना बचेगा, 480 बचेगा, ठीक है, तो आप कांसर कितना होगा, आप कांसर होगा, D option, that is 480, clear हो गया, बेल्कुल इसी तरीके से इसी अप्रोच से आपको questions को करना है, ठीक है, चले, question number 3 की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, अब यह वही question है, जो question number 1 था, similar, लगब लगब ऐसा question है, हम कोशिश करेंगे, कि इस question में हम लोग, pen का use कम करें, औरली करने की कोशिश करें, ठीक है, तो question में क्या कहा जा रहा है, आपका, B to C, M E के लिए, M E का है, यह हो गया, B to C का जो रेशियो है, वो दे रखे है, 24 ratio 19, किसी भी number को रेशियो में डिवाइड करने के लिए, हम इन दोनों का addition चाहिए होगा, addition निकालना बहुत असान है 680 plus 460 के addition को हम लोग 2000 में से minus कर देंगे, तो हमारा B की value भी आ जाएगी और C की value भी आ जाएगी, what is the number of CSE student from C, CSEC, यानि मुझे B की ज़रुद नहीं है, वो time में अपना save कर सकता हूँ, यानि मैं ये value निकालूंगा, फिर मैं इन तीनों को add करके 2000 में से minus कर दूंगा, तो मेरी CSEC की value आ जाएगी, C college से, clear हो गया सभी को, चलिए, orally करते हैं, ठीक, तो ME student from B2C, तो ME का addition निकालते है पहले, 6 और 4 कितना हो गया, आपका 1000, ठीक हो गया, 80 और 60 हो गया, कितना आपका 140, तो ये कितना हो गया, 1100 and 40, यानि 1140 हो गया, ठीक है, कितना हो गया, 1140 हो गया, तो 1140 क्या करना है आपको, इन चीज़े को हम लिख लेते हैं, तो 2000 minus 1140 आपको करना है, ठीक हो गया, तो 2000 minus, पहले 1100 minus कर दीज़े, 900 हो जाएगा, 900 में से 40 minus कर दीज़े, तो कितना हो जाएगा, 860 हो जाएगा, यानि जो ये value आ गई, 860 के आई, इन दोनों का addition आया, ठीक है ये फिर से 2 times जा रहा है, यानि 20 times चला गया, ठीक, अब हमें ये value निकालने की जरुवत नहीं है, मैंने आपको पहले question में समझाया था, क्यों, क्योंकि मुझे B की जरुवत ही नहीं, मुझे C की जरुवत है, तो मैं ये time अपना save करूँगा, है ना, तो 192 कितना होता है, 38, 38, यानि ये value आपकी कितनी आ गई, 380 आ गई, now you have to calculate this value, तो इस value को निकालने के लिए आपको क्या करना है, इन तीनों को add करके 2000 में से minus कर देना है, तो कैसे करेंगे, simple ही वैसी करेंगे, 5 और 4, 9, 9 और 3, 12, यानि 1200 तो ये हो गया, और 40, 40, 80, 80, 80, 160 हो गया, ठीक है, पहले कि 4, 9 और 3, 1200 था, तो 1200 और कितना हो गया, 160 हो गया, तो कितना हो गया, 1300 and 60 हो गया, आपको क्या करना है, आपको 2000 में से, यानि इस 2000 से आपको कितना मैनस करना है, 1300 and 60 मैनस करना है, तो 2000 में से पहले 1300 मैनस कर दिए, 700 बचेगा, तो 700 में से फिर 60 मैनस कर दिए, कितना बचेगा, 600 and फॉर्टी बच्चे गाने जो यह वैल्य आपको निकालने थी हो कितनी आगई शिक संडेड एंड फॉर्टी आगई थाना इजी बिल्कुल इसी अप्रोच के सब कुश्छन को करना है ठीक है चलिए इसमें आप्शन नहीं है कोई तो इसका अंसर जाएगा नन आफ दीस ठीक ह फॉर देखता है कुश्छन त्वड़ा पड़ा लग रहे है देखते हैं तफ़ यह आसाने ठीक है इव देट टोटल नमबर उफ स्टूदेंस फ्रॉड रम ए इस विपल टो टोटल नमबर उफ ए इमीश तूदेंस फॉम अल देखते टोगेदर तूटल नम्बर उफ एमी 440 is what percent of the total number of students from A all the department together यानि क्या बोला गया ECE बोला है na ECE students from C यानि 440 is approximately what percent of the total number of students from A all department यानि A का आपको सबका एडिशन चाहिए ठीक है अब एडिशन निकालने के लिए आपको इन दोनों को निकालना पड़ेगा है नहीं क्यों क्यों क्या कहा गया है है number of students total number of students of A is equal to the total number of EME students from all the college EME में all college में कितने students 2000 यानि इन सबका एडिशन भी कितना होगा इन सबका एडिशन भी इस particular question के लिए 2000 होगा आपको निकालना क्या है कि 440 is how much percent of 2000 in 200 कर दीजिए दो 0 से कट हो गया जिरो से 0 कट हो गया तो यह 22 times यह 22 percent is your answer देखे कई बार ऐसा हो जाता है कि question बढ़ा दिया हुआ है लेकिसका solution करने में आपको सिर्फ कुछ seconds का समय लगता है चीक है if the average number of ECE students from all the colleges together is 430 ठीक है and the number of ECE students from D is equal to the number of ME students from A what is the ratio of the number of ECE students from A to the number of CSE students from D इन questions में क्या करते है na step by step बढ़ते है क्यों लंबा कुछन है जनरली दिमाग में तो रहता है नहीं कि पहले क्या लिखा हुआ है देखते हैं if the average of the ECE students from all the college यानि ECE ये पूरा हो गया ठीक है इसका जो average दे रहका है वो 430 दे रहका है अब बेटा देखो 430 दी average दे रहका है तो इसका सम कितना होगा 1 2 3 4 5 है ना यानि 434 colleges 1 2 3 4 sorry 5 नहीं 4 colleges है तो 430 इंटु 4 जो होगा आपका वो क्या हो जाएगा 430 इंटु 4 आपका हो जाएगा क्या इसका addition हो जाएगा इंचार हों का ठीक है तो 40 हो जाएगा आपका 430 12 हो जाएगा carry 1 हो जाएगा तो फूर फूर सिक्टी नहीं 1720 इस पर्टिकुलर कुश्चिन के लिए इस इपार्टमेंट का एडिशन हो जाएगा ठीक आगे बढ़ते हैं एड ते नमबर ओफ एसी इस टूरेंस फ्रॉम डिए ये वाला नमबर जो कह रहा है इस एकूल टू अप मेस टूरेंस फ्रॉम एंच्ट में चैस और सी यह जो नमबर वो चैस तूरेंस यह आपको दे निकालना है तो इसको निकालने के लिए इन सब को एड कर गे इन तीनों को एड करके 1720 से माइनस कर देंगे ठीक है चलिए करते हैं तो यह हो जाएगा आपका 6 आपको क्या करना है 1720 में से तभी तो आएगा यह वैली वैल्यू चीक है आप चाहें तो जैसे भी कर लें नीचे रखके कर लें यहां वैसे कर लें चिक तो जाएगा जाएगा 0 जो जाएगा टू और एजएगा 32 चाह टीट्वेंटी ठीक है ट्वेंटी हो गया ठीक मै अटि मैनश करना है तो आपका फ्रीचान टाउयसे की जरुवत नहीं है तो यह आपका cancel हो गया ठीक है अब 16 टू से टू से कड़िया और यह हो जाएगा कितना 18 फिर काट टू से हम लोग ठीक टू एडजा और टू नाइन यह आपका option number B आपका answer हो गया 8 ratio 9 ठीक है question क्वेशन असान था बहुत टफ नहीं था बस थोड़ा सा दिमाग लगाना था सोचना था कि कैसे कर सकते हैं इस question में आपको इन ही इस जो यह डिया है आपके इस question का मतलब जो यह डिटा इंटरिपटेशन का आपके सामने question है means level में आपके ऐसे ही questions आते हैं बहुत असान होते हैं बस थोड़ा सा आपको सोचने की ज़रत होती है इसलिए घबराना नहीं है question को पढ़ना है और सोचना है और the most important thing मैं आपसे हमेशा कहता हूँ आपको regular practice करनी है ठीक है चलिए question number next देखते है six ठीक है चलिए question number six है what is the difference between the number of EEE and ME students from B together and the number of CSE and ME students from C together क्या बोला गया आपसे difference निकालना है आपको EEE और ME EEE plus ME निकालना है ठीक है किससे C का बी डिपार्ट बी कॉलेज के difference निकालना है इसका C college के किससे CSE plus ME से तो पहले बढ़ते है B के इन दोनों department से तो B का पहला department यह missing है ME भई दोनों मिसी है है ना उसी तरह CSE और ME C का CSE missing है और ME missing है अब बे कैसे निकालेंगे कोई tough नहीं है हमें क्या करना है हमें इसका addition चाहिए हमें इसकी individually value नहीं चाहिए है हमें इसका addition चाहिए तो addition निकालना तो असान है क्यों क्यों कि B में यही दोनों values मिसी है तो हम इन दोनों को add करके 1700 में से मैनेस कर दें तो हमारी यह दोनों का addition आजाएगा जो में चाहिए ठीक है तो add करते हैं देखिए 5 और 2 700 हो गया और 80 और 80 बच्छे का यह हो गया 840 difference निकालना है C से तो C में फिर इन दोनों को add करके 2000 से मैनस कर देंगे तो यह आपका हो जाएगा 5 और 4 900 और 40 80 तो 980 अब यह तो असान है ना तो 980 मैनस करना है तो 2000 में से पहले आप 900 मैनस कर लो कितना हो गया 1180 और मैनस कर दो कितना हो जागा 1020 इसका difference आपको निकालना है यह तो असान है यह आपका हो जागा 08 और 180 ठीक है तो option number is your answer ठीक है tough नहीं था आपको ध्यान रखना है इसमे को बहुत important question है कहीं पर भी doubt है तो दुबारा उसको देख लेना अच्छे से बहुत अच्छे से मैंने कोशिश किया कि आपको समझ में आये तब भी कोई दिक्कत होती है तो मैं जो comment section में बताना मैं कोशिश करूँगा जो next lecture lecture होगा आपका next lesson होगा उसमें मैं उस doubt को clear कर पा of total number of different professionals in a certain city एक शहर की बात की जा रही है एक city की बात की जा रही है वहाँ पे profession दे रखा आपको scientist, teacher, engineer, doctor, lawyer, the table shows the percentage of male professionals among them अब आपको एक और table दे रखिए उसमें कह रहा है कि जितने भी teacher है मान लो जितने teacher है उसमें से 25% male है चीक है जितने engineer है उसमें से 30% male है तो बागी ब basis पर हमें questions का answer देना है चले question number पहला देखते है और question number six देखते है इस lesson का seven देखते है नमबरी में मिस्टर कोई कोई बात नहीं ठीक है total number of female teachers is approximately what percent of total number of male doctors in a city देखो आप से teacher और doctor की बात की जा रही है ठीक है तो teacher और doctor की बात की जा रही है तो आपको सबसे पहले female teacher और male doctor ब mail निकलेगा ठीक है चली अब देखिए पहले हम teacher निकालते तो teacher कितना है वही टीचर है आपका orange color तो यह 28% आपका क्या हो गए teacher हो गए ठीक है तो 28% निकालना है यह 500 आपको क्या करना है 5000 का 28% निकालना है ठीक तो basically जिसका भी आप लोग करेंगे तो आपको यह तो पता है क दो जिरो से दो जिरो कर जाना है यही टीचर के लिए टूटेश से मल्टिप्लाय करके 0 बड़ा सकते है और इते आपको नहीं हाता है तो देख लीजे और आयब बटन पर आपको लेंग भी मिल जागा आप वहां भी पर सकते हैं ठीक है वहां पर बहुत सारे questions मैंने हम बता करना होता है 5 से मिल्टिप्लाइ करने के लिए 0 के हम बात नहीं कर रहे हैं तो 28 का हाव इस 14 चीक है एक 0 और बढ़ाना था और यह वालत 0 हो गया इन्हें जो टोटल टीचर हो गए हमारे वो कितने हो गए वो टीचर हो गए 1400 ठीक डॉक्टर भी निकाल लेते साथ में डॉक्टर है हमारा यह कर लें थर्टीन थर्टीन फाइब आपको पता है कितना अधा 650 होता है 65 होता है तो यह हो जाएगा है मदेशन तो आपके बागी बच्छे है और 40 शूइल यह कितना बचहता है कितना बचे anticip घॉचस nuts में दॉक्टर पूचा गया है तो डॉक्टर है हमारे पास टोटल कितने हैं 650 डॉक्टर से हैं तो डॉक्टर में से 40% मेल है तो 40% मेल का मतलब आपको क्या करना है ज्यान दो 4500 हो जाएगा यह ठीक है तो इस जीरो से वो जीरो कैंसल और यह बेसिकलि आपको 65 25 इंटिफ और इस टॉक्तर में सब्सक्राइब चरोल जिए अब यहां पर 40 पर सब्सक्राइब और से अच्छा है कि स्ब्सक्राइब करना है है तो मुल्टिप्लाइ कर लो 6530 कैरी 3636 और 3 हो गया आपका कितना 393 90 हो गए फीमेल डॉक्टर चीक है चलिए अब देखिए क्या करना है आपको क्या वोला फीमेल टीचर इस अप्रोक्सिमेटली वर्ट परसेंटेज आफ टोटल नमबर आफ मेल डॉक्टर तो फीमेल टीचर कितने हैं फीमेल टीचर हो गए 1050 चीक है तो 1050 हो गया अपॉन मेल डॉक्टर कितने हैं 260 आपके मेल डॉक्टर हो गया इन 200 आपको करना है तो यह कैंसल आउट हो गया अब देखिए उसे डिरेक्ली डिवाइट करो आप 26 किसके नियर अबाउट है वही 26 है आपका 25 के अब 25 फोर्जा कितना होता है यानि फोर्जा जा सकता है और फोर्जा ही जाएगा ठीक है फाइवजा ज्यादा हो जाएगा ठीक है इतनी कल्कुलेशन आपकी स्ट्रॉंग करनी पड़ेगी आपको तो 26 इंटू 4 होता है आपका कितना 104 होता है ठीक अब 104 बचा यानि 10 आगया तो 0 नोट करके रखना है तो मैं यहां पर नोट करके रख रहा हूं बागी चीज़े में एरेस कर देता हूं चीक है चलिए अब हम लोग इसके बाद अब इसमें से मेल और फीमेल निकालना है यह लोग वाला क्या इंजिनियर है ना इंजिनियर यह आपके इंजिनियर होगा थर्टी परसेंट तो आपको 3 से मल्टिप्ला कर देना सिंपल तो यह हो जाएगा यह कितना हो जागा 375 मेल हो गया बाकि वच्छे 70 परसेंट तो 75 जा 75 थीक है करी 3 हो गया 7 तूजर 14 14 और 3 कितने हो गया 14 और 3 हो गया 17 ठीक है करी वन हो गया ठीक और 717 हो गया 7 और 1 एक हो गया 875 फीमेल हो गया सिमिलरली लॉयर का निकाल लेते हैं तो लॉयर इस दिस कलर ब्लू कलर दिस 23 23 इंटू 5 करना है ठीक है जीरो तो आपको पहले से बढ़ा दीजे तो फाइब तरीज़ा कितना हो जाएगा आपका फाइब तरीज़ा हो जाएगा 15 कैरी वन और फाइब तो टैन और वन 1150 आप आपको 1150 का क्या निकालना है 52 परसें निकालना है तो 1150 इंटू 52 अपोन 100 आपको करना है इससे कैंसल कर दी जी और इससे और सिमपल इह मल्टिप्लाय कर दीजी तो आप कैसे कर सकते हो 1 15 इंटू 52 आपको 115 का डबल कितना होता है भी यहां पर पॉइंट लग जाएगा 598, यानि मेल कितने हो गए भई, मेल हो गए आपके 598, जो बाकी बचे वो कितने होंगे, वो female होंगे, तो 115 में से 598 मैनस कर दीजिए, तो आपका बचेगा कितना, 255, चीक है, क्या निकालना है आपको, male engineer, male engineer कितने है भई, 375, upon female lawyer कितनी है 552 आपके female lawyers है, तो यह हो जाएगा 552, चीक है, आप देखिए, 3 से divisible है, divisibility rule आपने देख लिया होगा, तो divide करते हैं, ठीक है, 3 1s आ 3, 3 2s आ 6, 3 5s आ 15, चीक है, 3 1s आ 3, 2, 3 8s आ 24, 3 4s आ 12, यानि option number A, that is 125 ratio 184 is your answer, ठीक है, ठीक है, असान था, बहुत तफ नहीं था, बस थ करनी है, आपको कि कैसे आप जल्दी-जल्दी कर सकते है, multiplication, addition, subtraction, वो चीज़ें आपको करनी है, चले question next देखते है, तो next question है, find the difference between the total number of teachers to that the total number of scientists, यहने teacher minus scientist करना है, तो teacher तो हमने निकाले हुए है, कितने हैं वही teacher, teacher आपके हैं कितने, 1140, अब हमें क्या निकालना है, हमें scientist निकालने, तो scientist निकाल लेते हैं, scientist कहा है वही, red वाले scientist 11, scientist हो कि संख्या कम है इंडिया में, ठीक है, तो 11, 5, 55 और 0 हो गया, तो 550 हो गया, basically you have to do 1400 teacher minus 550, ठीक है, तो अब इसको subtract कर दीजे, अब subtract करना असान है, बहुत अपनी है, ठीक है, 0 हो गया, 5 हो गया, और यह आपका ह हो जाएगा, 3 तो अपका कितना हो जागई हो जाएगा, आपका 850, यहीं, option number D is your answer, ठीक है, clear हो गया, बहुत असान कुश्यन था, simple था, कुछ यदा सोचने वाली बात नहीं थी, चले, question है, आपका next, find the total number of female engineer doctor lawyer in the city, अब देखे, data लिखने का कितना फायदा हो गया, आपको ठीक है ना, क्योंकि engineer भी हमने निकाल रखे है female, doctor भी हमने निकाल रखे है और हमने lawyer भी निकाल रखे है, तो basically इन सब का क्या कर देना है, हमको addition कर देना है, तो 5 or 2, 7 हो गया आपका, ठीक है, 9 और 7, 16 हो गया, 16 और 5, 21 हो गया, carry 2 हो गया, 5, 3, 8, 8, 16, और 16 हो गया, 18 हो गया, and do subscribe, QTrix, thank you so much.